मर्यादा पुर्शुत्तम भगवान स्री राम के नाम पर कोई कल्पना भी नहीं कर सकता कि उनके नाम पर कोई घोटाला और भ्रस्टाचार करने की हिम्मत करेगा लेकिन जो कागजात मैं आपके सामने दिखाने जा रहा हूँ वो कागजात चिला चिला कर कह रहे हैं कि राम जनम भूमी ट्रस्ट के नाम पर परोणो रूपए चंपत राम जी ने चंपत कर दिया उनका नाम चंपत राय नहीं नटवर लाल होना चाहिए करोणो रूपए राम जनम भूमी ट्रस्ट के नाम पर घोटाला और भ्रस्टाचार करने का काम किया मर्यादा पुरुषुत्तन भगवान स्रीराम जिनके प्रति करोणो लोगों की आस्था है जिनके प्रति इस देश के करोणो इंदूओं की आस्था है जिनके नाम पर एक गरीब किसांसे लेके करमचारी हो या फैक्टरी में काम करने वाला मजदूर हो सब ने प्रबुसरी राम का मंदिर बनाने के लिए चंड़ा दिया लेकिन उन्हें पता नहीं था कि जो ट्रस्ट जिसके नाम पर वो चंड़ा दे रहे हैं जिस ट्रस्ट में वो चंदा दिया जा रहा है उसमें भी घोटाला और भ्रस्टाचार कर लिया जाएगा और ये घोटाला कैसे हुआ मैं आपको बताना चाहता हूँ एक-एक करके बताना चाहता हूँ ये आयोध्या में एक जमीन है जो गाटा संख्या 243, 244, 246 ये गाटा संख्या की जमीन जिसकी मालियत 5 करोण 80 लाख रुपए है जिसको दो करोण रुपए में कुसुम पाठक और हरीस पाठक जी से दो लोगों ने खरीदा जिनका नाम था सुल्तान अंसारी और रवी मोहन तिवारी रवी मोहन तिवारी और सुल्तान अंसारी ने हरीस पाठक और कुसम पाठक से दो करोण की जमीन खरीडी गाठा संख्या 243, 244, 246 और इस जमीन खरीड में जो सुल्तान अंसारी और रवी मोहन तिवारी ने खरीडी इसमें दो गवाह बने एक अनिल मिस्रा जो राम जनम भूमी के सदस्य हैं और दूसरे रिषी केस उपाध्याय जो आयोध्या के मेयर हैं ये दो लोग इसमें गवाह बनते हैं और ये जमीन जो खरीडी गई वो खरीडी गई साथ बचके दस मिनट पर साथ बचके दस मिनट पर पांच करोण असी लाग की मालियत की जमीन सामको साथ बचके दस मिनट पर दो करोण रुपए में कुसम पाथक और हरीस पाथक के द्वारा बेची गई सुल्तान अंसारी और रभी मोहन तिवारी ने उसको खरीदा और ट्रस्ट के मेंबर अनिल मिस्रा उसके गवाह बने पांच मिनट बाद क्या करिश्मा होता है ठीक पांच मिनट बाद ये जो दो करोण में जमीन खरीदी गई जिसकी मालियत पांच करोण असी लाख है वो जमीन राम जनम भूमी ट्रस्ट ने चंपत राजी ने साड़े अठारा करोण रुपए की खरीद ली और साड़े अठारा करोण में सत्रा करोण रुपए आटी जीयस कर दिया रवी मोहन तिवारी और सुल्तान अंसारी से खरीदा साड़े अठारा करोण में खरीदा दो करोण की जमीन लगभग साड़े पांच लाख रुपए प्रतिस सेकंड जमीन का दाम बढ़ गया हिंदुस्तान क्या दुनिया में कहीं कोई इतनी जमीन एक सेकंड में महंगी नहीं होगी लेकिन राम जनम भूमी प्रभुसरी राम के नाम पर बने ट्रस्ट में एक सेकंड में साड़े पांच लाख रुपए में महंगी करके जमीन खरीदी गई साड़े अठारा करों रुपए में और सत्त्रा करों रुपए आर्टी जीयस्त कर दिया गया और इसमें भी मज़ेदार बात है मज़ेदार बात यह है कि जो अनिल मिस्टरा जी बैनामा कराने में गवाँ थे जो अनिल मिस्टरा जी ध्यान से सुनियेगा ट्रस्ट के मेंबर जो अनिल मिस्टरा जी बैनामा कराने में गवाँ थे वही अनिल मिस्टरा जी इस जमीन को ट्रस्ट के नाम पर खरीदने में भी गवाब बन गए जो मेर महोद है रिसी के सुपाध्याजी जमीन बैनामा में गवाब थे वही ट्रस्ट के नाम पर खरीदने में गवाब बन गए तो मैं समझता हूँ आज उन करोणों भक्तों को गहरी ठेस लगी होगी आज प्रभुसरी राम के नाम पर भब्य मंदिर निर्माण के नाम पर जिन लोगों ने चंदा दिया उनकी भानों को गहरी चोट और ठेस लगी होगी कि जिस ट्रस्ट पर भरोसा करके उन्होंने करोणों रूपए का चंदा दिया प्रभुसरी राम के नाम पर वो ट्रस्ट के जिम्मदार लोग उसके पदादिकारी करोणों रूपए की हेरा फेरी कर रहे हैं करोणों रूपे का भरस्टाचार कर रहे हैं जो जमीन दो करोण रूपे में खरीदी गई वो जमीन साड़े अठारा करोण में पांच मिनट के बाद ही कैसे खरीद ली गई मुझे साफ तौर पर कहना है ये मनी लॉंडरिंग का मामला है ये भारी भरस्टाचार का मामला है मैं मांग करता हूँ देश के प्रधान मंतरी आधनी नरेंद्र मोदी जी से मैं मांग करता हूँ इस देश की सरकार से तत्काल, E.D.A. और C.B.I. के जरिये इस मामले की गहन जाच कराके जो इसमें भरस्टाचारी लोग हैं उनको पकड़ कर जेल में ढालिए क्योंकि ये इस मुलक के करोणो राम भक्तों की आस्था का प्रश्ण है करोणो उन लोगों का प्रश्ण है जिन्हों ने अपनी गारी कमाई का पैसा राम Mandir के निर्मार के लिए दिया और उसमें ये भरस्ट अचार और घोटाला किया गया और एक अजीब बात है एग्रिमेंट का टाइम और बैनामे का टाइम एग्रिमेंट के स्टाम का टाइम और बैनामे के स्टाम का टाइम जो जमीन बाद में एग्रिमेंट हुई यानि बाद में बेची गई ट्रस्ट को जो बेची गई उसका स्टाम खरीदा गया पांच बच के ग्यारा मिनट को साम को और जो जमीन पहले रवी मोहन तिवारी ने खरीदा उसका स्टाम खरीदा गया पांच बच के बाइस मिनट पे ये आप समझ पा रहे हैं रवी मोहन तिवारी ने जो जमीन हरीस पाठक से खरीदी उसका स्टाम तो पांच बच के बाइस मिनट पे खरीदा गया लेकिन जो एगरिमेंट हुआ साड़े अठारा करोण रुपए में और इसमें सत्रा करोण रुपए पे कर दिया गया वो पांच बच के ग्यारा मिनेट पे इस टाम खरीद गया यानि जो जमीन खरीदनी है ट्रस्ट को उसके लिए पहले से इस टाम खरीद लिया गया और किसी भी ट्रस्ट में जमीन खरीदने के लिए बाकाइदा बोर्ट का प्रस्ताव पारित होता है उनका जो ट्रस्ट होता है उसमें प्रस्ताव पारित होता है पाँच मिनट में ही राम जनम भूमी ट्रस्ट में कैसे प्रस्ताव पारित कर लिया और कैसे जमीन खरीद ली तो इसलिए मैं फिर दोरा हूंगा आधनी प्रधान मंत्री जी आज पूरा सच प्रभुसरी राम के नाम पर घोटाले का पूरा सच इस देश की जनता के सामने आ चुका है उन्हें लोगों का चेहरा काला हो चुका है जिन्होंने प्रभुसरी राम के नाम पर चंदा इकठा किया लोगों की आस्था के साथ खिलवार करते हुए घोटाला और ब्रस्टाचार किया